मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गोरखपुर में बीआरडी मेडिकल कॉलेज का निरीक्षण किया। साथ ही गोरखपुर मंडल के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ मेडिकल कॉलेज में बैठक की, जिसमें कोरोना महामारी की रोकथाम को लेकर चर्चा की गई। बैठक में सदर सांसद रवि किशन के अलावा कई विधायक, एडीजी जोन अखिल कुमार, मंडलायुक्त जयंत नार्लिकर, डीआईजी, सीएमओ और डीएम समेत कई अधिकारी मौजूद रहे। दो दिवसीय दौरे पर गोरखपुर पहुँचे सीएम योगी आदित्यनाथ ने एम्स के कोविड 19 लेवल टू अस्पताल का उद्घाटन किया। इस अस्पताल में 200 बेड की सुविधा मिलेगी। सीएम योगी ने इस दौरान मौके पर मौजूद एम्स के निदेशक को जरूरी दिशा निर्देश दिए। इसके बाद मुख्यमंत्री ने जिला अस्पताल में पीकू वार्ड का निरीक्षण किया। बता दें कि पीकू वार्ड में कोरोना की तीसरी लहर के मद्देनजर बच्चों को भर्ती करने की सुविधा मिलेगी। इसके बाद मुख्यमंत्री बीआरडी मेडिकल कॉलेज पहुँचे, जहाँ उन्होंने L two L three ward का निरीक्षण किया। मीडियाकर्मियों से बातचीत के दौरान सीएम योगी ने बताया कि यूपी में संक्रमण की रफ्तार कम हो रही है और ब्लैक फंगस भी नियंत्रण में है। कानपुर के जागेश्वर अस्पताल में वैक्सीनेशन में लगे संविदा कर्मियों ने काली पट्टी बांधकर विरोध जताया। यूपी सरकार द्वारा कोरोना वॉरियर्स को 25 फीसदी प्रोत्साहन भत्ते को लेकर आक्रोश देखने को मिल रहा है। सिर्फ सरकारी कर्मियों को भत्ता दिए जाने से संविदा कर्मियों में नाराजगी है। एटा के जलेसर में सांसद प्रोफेसर एसपी बघेल ने सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि कोरोना मरीजों को अब ऑक्सीजन की कमी से दो चार नहीं होना पड़ेगा। इसको लेकर समुचित व्यवस्था कर ली गई है। ऑक्सीजन आपूर्ति के लिए जलेसर आगरा मार्ग पर प्लांट लगाया गया है। इलाके के सभी लोगों को वहाँ से पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन मिल सकेगी। इसके अलावा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर ऑक्सीजन की उपलब्धता के लिए सांसद बघेल ने पाँच ऑक्सीजन कंसंट्रेटर लगवाने को कहा है। गाजीपुर बॉर्डर पर चल रहे किसान आंदोलन को छह महीने हो चुके हैं। इस मौके पर किसान नेता राकेश टिकैत ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि आने वाले वक्त में जहां-जहां चुनाव होंगे वहां-वहां जाकर आंदोलन को धार दी जाएगी। इस दौरान उन्होंने सरकार को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि गांवों में लोगों को ऑक्सीजन मुहैया करा पाने में सरकार नाकाम रही है और अगर समाजसेवी संस्थाएँ मदद नहीं करती तो गांवों में हालात और भी बुरे हो सकते थे। उन्होंने कहा कि बीजेपी ने बंगाल और यूपी के पंचायत चुनाव में किसानों की बात न मानने का नतीजा देख लिया है। किसान सभी जगह कोरोना प्रोटोकॉल का पूरी तरह से पालन कर रहे हैं। वहीं आज किसानों के हाथों में काले झंडे हैं। उनका कहना है कि आज का दिन काला दिन है, जब तक मांगे नहीं मानी जाएँगी तब तक आंदोलन जारी रहेगा। फिरोजाबाद में एक दबंग बीच चौराहे पर एक व्यक्ति को लात घूंसे और बेल्ट से पीटता रहा और लोग तमाशा देखते रहे, लेकिन किसी ने भी उस व्यक्ति को बचाने की कोशिश नहीं की। मामला शिकोहाबाद कोतवाली के एटा चौराहे से सामने आया है। हर वक्त रहने वाली पुलिस पिकेट भी इस दौरान मौके पर नहीं दिखी। अब बीच चौराहे पर व्यक्ति की पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है।
महोबा से सड़क हादसे की खबर सामने आ रही है। मामला श्रीनगर कोतवाली इलाके के बिलर रही तिगेला के पास का है। बस गुजरात के सूरत से 18 से ज्यादा यात्रियों को लेकर यूपी के बांदा आ रही थी, लेकिन इसी दौरान बस बेकाबू होकर पेड़ से टकरा गई। इस हादसे में करीब छह लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वहीं एक यात्री को झांसी मेडिकल कॉलेज रेफर कर दिया गया है। किसान आंदोलन को आज छह महीने पूरे हो चुके हैं। नए कृषि कानूनों के खिलाफ पिछले छह महीनों से किसानों का आंदोलन लगातार जारी है। इस मौके पर किसानों ने देश भर में काला दिवस मनाने का आह्वान किया है। यूपी गेट पर भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने काली पगड़ी बांधकर अपना विरोध दर्ज कराया। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के 22 मई को सैफई दौरे के बाद समाजवादी पार्टी का मैनपुरी जनपद का एक कार्यकर्ता काफी नाराज दिखा। उसने जहां जहां पर सीएम योगी गए वहां वहां पर जाकर गंगा जल का छिड़काव कर शुद्धिकरण किया। उसने इसकी वजह भी बताई। मैनपुरी जनपद के कस्बा भोगांव इलाके के गांव महोली खेड़ा के रहने वाले रोहित समाजवादी पार्टी से जुड़े हैं। रोहित उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से इसलिए नाराज हैं कि योगी आदित्यनाथ ने साल 2017 में यूपी में मुख्यमंत्री की कमान संभाली थी, जिसके बाद योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव के कालिदास मार्ग पर बने सरकारी बंगले को गंगाजल और गोमूत्र से शुद्धिकरण कराया था, जिससे रोहित काफी नाराज दिखा था। कानपुर हाईवे पर ट्रक और बाइक की टक्कर हो गई। हादसे में महिला समेत तीन लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं। हादसा पूंछ थाना इलाके के एनएच 27 पर हुआ है। मामले की जानकारी मिलते ही स्थानीय पुलिस मौके पर पहुंची। मिली जानकारी के मुताबिक एम्बुलेंस सूचना देने के आधे घंटे बाद भी नहीं पहुंची, जिसके बाद झांसी से जालौन जा रहे एम्बुलेंस कर्मचारी की मदद से घायलों को मोट सीएचसी में भर्ती कराया गया है। प्राथमिक उपचार के बाद घायलों को झांसी अस्पताल रेफर कर दिया गया है।